is zamaane me ye kaisa daur aaya hai, ek bimari ne poori duniya mein aatank machaya hai. Insaan ek dusre ko chhune se dar raha hai aajkal. Suna hai doctor ने iska naam corona bataya hai. Khaas baat to ye hai janab कि आज सड़कों पे आज़ाद घूम रहे हैं जानवर और इंसान छुपने घर में आया है। उसी सड़क से एक जानवर की आवाज़ आ रही है कि ए इंसान, एक वक्त में तूने भी हमें बहुत रुलाया है। एक बीमारी ने पूरी दुनिया में आतंक मचाया है। Suna hai doctor ने iska naam corona बताया है। इस बीमारी से लड़ने के लिए पूरा भारत देश तैयार है। डॉक्टर ने मिलके इसे ख़त्म करने के लिए बनाया हथियार है। पर क्या कभी किसी ने सोचा है कि इन सब के पीछे आखिर कौन जिम्मेदार है? महान है वो डॉक्टर जिन्होंने अपनी जान दांव पे लगा के सुरक्षित किया हमारा परिवार है। जिस तरह से वो खुद अपनों से दूर रहकर हमें अपनों के करीब कर दिया, देखना बहुत जल्द ही हमारी जीत और कोरोना की होने वाली हार है। शब्द कम पड़ जाएंगे उन्हें शुक्रिया कहने के लिए। पूरा देश सर झुकाकर उनका करता सम्मान है। सच ही कहते हैं लोग कि डॉक्टर इंसान के रूप में एक भगवान है। फिर भी कुछ दुष्कर्मियों ने मिलकर इस बीमारी को फैलाया है। Suna hai मैंने डॉक्टर ने iska naam corona बताया है। इन सब के बीच कैसे भूल सकते हैं उस खाकी वर्दी वाले इंसान को जो हमेशा से और आज भी 24 घंटे हमारे लिए खड़े हैं, लगा के दाव अपनी जान को। ना दिन देखते हैं ना रात वो, बस अपना फर्ज निभाते हैं हर बार वो। फिर क्यों नहीं समझते हम उनकी बात को और कर बैठते हैं खिलाफ उनके अपने ही हाथ को। और उनसे ही लड़ने में लगे हैं हम जो खुद से पहले महत्व देते हैं हमारी जान को। अरे अब तो संभल जाओ, अब तो जान जाओ कि ये सबकी जान पे बनाया है। Suna hai मैंने डॉक्टर ने iska naam corona बताया है। शुक्रगुजार उनके भी हैं हम जो हमारे घरों से और शहरों से गंदगी को करते हैं ख़त्म। फिर भी हर कोई उन्हें गालियां देता है, बड़े अपमान स्वभाव से उन्हें हर कोई कचरा वाला कहता है। इंसान घर को साफ करके अपनी सोच को गंदा कर रहा है, इसलिए आज प्रकृति का मार वो सह रहा है। इस बीमारी को और कोई नहीं, इंसानों ने ही तो लाया है। Suna hai मैंने डॉक्टर ने iska naam corona बताया है।